नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। आज ऐसी मीठी चटनी का रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे खाकर दिल खुश हो जाएगा, एकदम धमाकेदार। और ये देखिए, इसको बनाना बहुत ही आसान है और नवरातन के शुभ अवसर पर इसे बनाकर खाएं। ये बहुत ही हेल्दी है और इससे बहुत ताकत बना रहता है। टमाटर हमने लिया है एक किलो, काफ़ी लाल और पका हुआ है और ये टमाटर खट्टा भी नहीं है। तो इसके लिए हमने लिया है गुड़ और मखाना एक कप। ये देखिए, ये मखाना है। मखाना डालने से बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। तो यहाँ पर लिया हमने काजू और काजू को ऐसे चीरा लगा लेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। आप इसी तरह से हमें सपोर्ट करते रहिए, आपके सपोर्ट का हमें बहुत ज़रूरत है। और नवरातन में ऐसे ही मीठी चटनी बनाइए, बहुत ही हेल्दी है और ये खाने से कमज़ोरी दूर हो जाता है। सौंफ हमने एक चम्मच लिया है, दो लाल मिर्च लिया है और दो तेज़पत्ता लिया है, एक चम्मच जीरा लिया है। जो हम जीरा गोल की यूज करते हैं ना, उसी का जीरा। टमाटर को पहले हम काट लेंगे, छोटे छोटे टुकड़ों में काटेंगे कि टमाटर अच्छे से गल जाए। तो ये देखिए, इस तरह से हम आप अपने हिसाब से जैसे काटना चाहते हैं काट सकते हैं। चटनी ही हमें बनाना है तो बस इस तरह से काट लेंगे छोटे छोटे। बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। आप रोटी, पराठा, पूड़ी किसी चीज़ के साथ खा सकते हैं। ख़ास बात यह है कि इसे बनाकर आप दस से पंद्रह दिन तक फ्रिज में रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है खाने में। ख़ास बात यह है कि हेल्दी भी है। नवरातन में हम ऐसे नहीं कोई भी सब्ज़ी बनाकर खा सकते हैं और ये जो है चटनी बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी है और इसका स्वाद बिल्कुल कम नहीं होता है। टमाटर को हमने काट लिया है और इसको अब हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे सरसों का। आप इसमें जीरा हम डाल देंगे और इसके साथ ही हम डाल देंगे आधे चम्मच सौंफ और इसमें डाल देंगे दो लाल मिर्च, दो तेज़पत्ता। जो भी चीज़ आप नहीं खाते हो आप उसे हटा सकते हैं। और ये चटक गया है तो इसमें डाल देंगे टमाटर। बनाना बहुत ही आसान है, बस झटपट बनने वाली रेसिपी है। बस तीन से चार मिनट में ये बनकर रेडी हो जाएगा। अब इसे अच्छे से चला लेंगे और इसको तब तक पकाएंगे जब तक ये टमाटर गल ना जाए। बस इसे भूनते रहना है। और मखाना हम पहले भून लेंगे। अगर आपको पसंद है घी या बटर तो आप मखाना घी या बटर में भून लें। तो हमें अभी पसंद नहीं है घी बटर, तो इसलिए मैं ऐसे ही भून ले रही हूँ। देखिए, इसे भून कर निकाल लेना है, कच्चा बिल्कुल नहीं डालना है। और टमाटर यहाँ पर हमारा जो है ये गल चुका है, आप देख सकते हैं। बस इसे छोलनी की मदद से काटते रहेंगे, टमाटर अपने आप ही गल जाएगा। अभी तो टमाटर का सीज़न नहीं है तो ये टमाटर थोड़ा सा दिक्कत होता है गलने में, थोड़ा सा टाइम लगता है। और इसमें गुड़ डाल देंगे।
और यहाँ पर चीनी डाल रहे हैं साथ में। यहाँ पर गुड़ और चीनी दोनों यूज कर रहे हैं, आप जो चाहे यूज कर सकते हैं। और एक चुटकी सेलहा नमक जो व्रत में हम खाते हैं। तो बस आप अगर नमक नहीं पसंद करते हैं तो आप ऐसे भी इसे बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। और ये नवरातन का शुभ अवसर है तो इसको बनाना तो बनता है। पानी डाल देंगे कि गुड़ जो है अच्छे से गल जाए और जो बचा है टमाटर गलने का वो भी अच्छे से गल जाए। ये रोटी पराठे के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसमें हम मखाना डाल देंगे। दोस्तों, अगर आपने हमारा आंवला का मुरब्बा बनाने का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो देखिए, इसमें हमने काफ़ी ड्राई फ्रूट डाल दिया है, छोहड़ा भी डाला है और मखाना भी। इससे ये व्रत वाली मीठी चटनी बनकर रेडी है। आप इसे किसी चीज़ के साथ खा सकते हैं और 10 से 15 दिन तक इसे आप बना कर भी रख सकते हैं। गाढ़ा कितना रखना है ये आप पर डिपेंड करता है। तो ये हमारा मीठी चटनी बनकर एकदम रेडी है और बहुत ही हेल्दी। खाने से ये बिल्कुल कमजोरी महसूस नहीं होगा। इससे खाने से आपके शरीर में व्रत के समय बहुत ही एनर्जी बना रहेगा। काफ़ी ड्राई फ्रूट इसमें डाला हुआ है और बहुत ज़्यादा ये हेल्दी है। और टमाटर तो आप व्रत में खा ही सकते हैं। तो ये देखिए, अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर से मिलती हूँ।